गुड मॉर्निंग students आज हम करेंगे गुंजन का पाठ सोलह, माइकल फैराडे के मौखिक और लिखित प्रश्न उत्तर। तो पहले हम करते हैं मौखिक प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, माइकल फैराडे कौन थे? उत्तर, माइकल फैराडे एक महान वैज्ञानिक थे। प्रश्न दो, माइकल का स्कूल जाना क्यों बंद हो गया? उत्तर, गरीबी के कारण माइकल का स्कूल जाना बंद हो गया। प्रश्न तीन, फैराडे को कहाँ नौकरी मिली और उसने वहाँ क्या लाभ उठाया? उत्तर, फैराडे को एक जिल्द बनाने वाले के यहाँ नौकरी मिली। जिल्द बांधने के लिए आने वाली बिजली से संबंधित किताबें वह ज़रूर पढ़ता था। प्रश्न चार, माइकल किसके भाषण सुनने जाता था? उत्तर, माइकल सर हम्फ्रे डेवी के भाषण सुनने जाता था। प्रश्न पाँच, माइकल फैराडे ने किस चीज़ की खोज की? उत्तर, माइकल फैराडे ने बिजली के चुंबक की खोज की। ये ये थे हमारे मौखिक प्रश्न उत्तर। अब हम करते हैं लिखित प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, माइकल फैराडे को अपने बाल्यकाल में किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? उत्तर, माइकल फैराडे बहुत गरीब था। उसके पास पढ़ने के लिए किताबें नहीं थी। गरीबी के कारण उसका स्कूल जाना बंद हो गया और उसने घरों में अखबार बांटे। वह जिल्द बनाने वाले के यहाँ नौकरी करी। प्रश्न दो, किन बातों से पता चलता है कि माइकल बिजली के विषय में रुचि रखता था? उत्तर, जिल्द बांधने के लिए बिजली से संबंधित जो भी किताब आती थी, माइकल उसे मग्न होकर पढ़ता था। इस बात से पता चलता है कि माइकल बिजली के विषय में रुचि रखता था।
प्रश्न तीन, माइकल की इच्छा किस प्रकार पूरी हुई? उत्तर, सर हम्फ्रे डेवी के भाषण सुनने के लिए माइकल के मालिक ने उसे टिकट के पैसे देने का वादा किया। इस प्रकार माइकल की इच्छा पूरी हुई। प्रश्न चार, माइकल फैराडे में क्या क्या गुण थे जिनके कारण वह एक महान वैज्ञानिक बने? उत्तर, माइकल फैराडे बहुत परिश्रमी थे। वे मुश्किलों का डट कर सामना करते थे। अपनी लगन और परिश्रम से वह एक महान वैज्ञानिक बने। यस, नेक्स्ट है पाठ का यह अंश पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहले हमें ये स्टेंजा पढ़ना है और उसके बाद नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। यस, वह डेवी साहब के भाषण सुनता, उनको लिखता और उन पर चित्र बनाता। कुछ दिन पश्चात वह उनसे मिला। सर हम्फ्रे डेवी को वह होनहार बालक बहुत पसंद आया। उन्होंने माइकल को अपना शिष्य बना लिया। तो अब हमारे प्रश्न हैं। पहला प्रश्न, माइकल डेवी साहब के भाषण सुनकर क्या करता था? उत्तर, माइकल डेवी साहब के भाषण सुनकर उनको लिखता और उन पर चित्र बनाता। प्रश्न दो, माइकल किन से मिला? उत्तर, माइकल डेवी साहब से मिला। प्रश्न तीन, सर हम्फ्रे डेवी ने माइकल को अपना शिष्य क्यों बना लिया? उत्तर, माइकल की लगन देखकर सर हम्फ्रे डेवी ने माइकल को अपना शिष्य बना लिया। प्रश्न चार, पाठांश से दो दो संज्ञा और सर्वनाम शब्द छांट कर लिखो। संज्ञा शब्द हम्फ्रे डेवी और माइकल। सर्वनाम शब्द वह उन्होंने। ये स्टूडेंट्स, तो ये थे हमारे मौखिक और लिखित प्रश्न उत्तर। आप इसे फिर से एक बार रिवाइज कीजिएगा। Thank you.